पेटरॉल और डीजल के दाम बढ़ना क्या शुरू हुए मेंगाई ने सभी को रुला कर रख दिया है सबसे सबस्ती हरी सबजियों हुआ करती थी लेकिन अब यह भी मुझ चुलाने लगी है आलम यह है कि आम ब्यक्ती सबजी मंडी सबजी खरीजने तो जाता है लेकिन हरी सबजियों के दाम सुनकर आलू प्याज और टमाटर खुले कर बापस आ जाता है इस समय हरी सबजियों के दाम आसमान चु रहे हैं पेट्रॉल और डीजल के दामों ने आम व्यक्ति की पहले से ही कमर थोड़ दी है। अपने घर खर्च को मैनेज करने के लिए गरीब व्यक्ति दो पईया बाहन चलाने के अपेक्छा साइकल पर उतर आया है। लेकिन महंगाई ने फिर भी पीछा नहीं छोड़ा है। अब मह परती महंगाई को लेकर फुटकर सब्जी मंडी में आम व्यक्ति की नब्ज चटोलने का प्रयास किया और सब्जी के बरतमान भाव भी जानने के प्रयास किये तो फुटकर हरी सब्जी विक्रेता के ठेल पर पहुँचे और नीवू के भाव बूचे तो पैरो तोले जमीन किसा गई गर्मी में अक्सर नीवू सबी के लिए रहत बनता था लेकिन अब यही सबसे दूर नजरा रहा है नीवू 200 रुपे किलो फुटकर में बिक रहा है भिंडी करेला और फली भी लोगों को मुझ चड़ा रही है इसके भाव भी आसमान पर हैं तीनों ही हरी सब्जी का नाम महत्मागंदी है यह कहावा तक सब सुनी होगी लेकिन अब सही साबित हो रही है महंगाई ने कमर तोड़ दी है तो बजट को मेनिस करते हुए घर घर चलाये जा रहा है हरी सब्जियों से कुछी दूरी बनाए हुए और आलू टमाटर प्याज 30 रुपे किलो तक की सब्जियों को ही प्रात्मक्त दीजा रही है जिससे दो बक्त का खाना नसीब हो सके अबस्ती सो जितने वी हैं सम्हें गी वहीं पचास किया तो भाई पीछे स्वाधा कमा रही है मैं कारेजे है तो देनेयारी मंदीगे बहुत कमा रही है जासरोबेगा दस रुपेगा डीजी महरेजा नीज के लिए फिर ए रपार्ट